वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे रुधिर वर्ग या रक्त समूह के बारे में। आपको पता है काफ़ी पर सारे प्रश्न इस टॉपिक्स में से पूछे जाते हैं। देखिए, रुधिर वर्ग जो है पहला महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है कि खोज किसने की है। तो रुधिर वर्गों की खोज कार्ल लैंडस्टीनर नामक वैज्ञानिक ने 1901 में की थी। कब की थी? 1901 में। देखिए, रुधिर का जो वर्गीकरण किया गया था वह एंटीजन के आधार पर रुधिर को चार वर्गों में डिवाइड किया गया है। और ये एंटीजन जो होते हैं ना, वो आरबीसी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन या पीएम पर पाए जाते हैं, पीएम पर स्थित होते हैं। तो रुधिर को किस आधार पर डिवाइड किया गया है? एंटीजन के आधार पर। कितने वर्गों में? चार वर्गों में। पहला रुधिर वर्ग देखिए, ओ रुधिर वर्ग के बारे में बात करेंगे। ओ रुधिर वर्ग जो है यह सभी को रुधिर दे सकता है और इसलिए यूनिवर्सल डोनर भी कहा जाता है। और इसमें ए व बी दोनों एंटीबॉडी पाए जाते हैं। डायग्राम से देख सकते हैं, एक तीर का निशान ओ, ओ तीर के निशान से तीन, ओ से तीन तीर के निशान आ रहे हैं, जो ए को भी जा रहा है, बी को भी जा रहा है और ए बी को भी जा रहा है, यानी कि और ओ को भी जा रहा है, यानी कि ओ जो है वह सभी को रुधिर दे सकता है। ए बी रुधिर वर्ग जो है उसको यूनिवर्सल एक्सेप्टर या सार्वत्रिक ग्राही भी कहते हैं, क्योंकि यह सभी से रुधिर ले सकता है और इसमें ए व बी दोनों एंटीबॉडी पाए जा सकते हैं। ठीक है, अब ए में देखिए आप, ए रुधिर वर्ग जो है इसमें देखिए यह ओ से रुधिर ले रहा है, तीर का निशान ओ से आ रहा है ना, फिर ए से रुधिर ले सकता है, लेकिन ये ए को दे सकता है, वह ए बी को रुधिर दे सकता है। डायग्राम को आप ध्यान से देखेंगे तो तीर के निशान पर से अपन मालूम करेंगे। ए रुधिर वर्ग जो है उसमें ए एंटीजन व एंटीबॉडी बी पाया जाता है। यह ए व ओ से रुधिर ले सकता है, वह ए व ए बी को रुधिर दे सकता है। ठीक है, डायग्राम से भी क्लियर होता है। ए रुधिर जो वाला जो व्यक्ति है वह ए से रुधिर ले सकता है, ए बी को दे सकता है, ओ से रुधिर ले सकता है। ठीक है, बी रुधिर वर्ग जो है इसमें बी एंटीजन व ए एंटीबॉडी पाया जाता है। यह बी व ए बी को रुधिर दे सकता है तथा बी व ओ से रुधिर ले सकता है। ठीक है, डायग्राम से भी आप समझ सकते हैं, बी रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति ओ से रुधिर ले रहा है, ए बी को दे रहा है, वह बी को दे रहा है, यानी कि ओ से वह बी से ले सकता है, वह बी व ए बी को रुधिर दे सकता है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न थे रुधिर वर्गों से संबंधित, प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए आप पढ़ें और आगे बढ़ें। डायग्राम को ध्यान से देखेंगे तो आप समझेंगे कि हाँ, ये एक सिंपल सा डायग्राम बना रखा है कि इसमें ओ ऊपर लिख रखा है, साइड में लेफ्ट की साइड ए, राइट की साइड बी, नीचे की तरफ बीच में ए बी। ठीक है, ओ से अगर अपन पानी डालेंगे तो यह ए में जाएगा, ए बी में जाएगा और बी में जाएगा। ठीक है, ए बी से फिर ए बी में भी जाएगा। ठीक है, इससे क्या स्पष्ट हो रहा है, कि ओ रुधिर वाला व्यक्ति ए को दे सकता है रुधिर, ओ रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति ए बी को रुधिर दे सकता है, ओ रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति बी को भी रुधिर दे सकता है। ठीक है, और यानी कि ओ रुधिर वर्ग वाला व्यक्ति सभी को रुधिर दे सकता है और ए बी जो है वो सभी से रुधिर ले सकता है। तो इस प्रकार बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न इस क्लास में आप लोगों को पसंद आए होंगे, तो लाइक ज़रूर करें और।